Hello everyone, welcome back to my channel KidsLearningFun. आज हम डिस्कस करने वाले हैं Class 1st Math Worksheet. इस वर्कशीट को आप अपने बच्चों की फाइनल टर्म की एग्जाम्स की प्रिपरेशंस के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। सो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाह रही हूं कि अगर आप मेरे चैनल KidsLearningFun पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, आपको मेरी वीडियोस जो है वो हेल्पफुल लग रही हैं, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाएँ। क्लास फर्स्ट से रिलेटेड हिंदी, इंग्लिश, मैथ, ईवीएस की जितनी भी वर्कशीट्स हैं, एग्जाम शीट्स हैं, वो मेरे चैनल पे आप प्लेलिस्ट सेक्शन में जाकर के चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे है हमारा क्वेश्चन नंबर वन। तो क्वेश्चन वन है हमारा tick right the small fruit. यहाँ पे टू फ्रूट्स हमें दिए गए हैं, पहला है मैंगो और सेकंड है यहाँ पे वाटरमेलन। तो वाटरमेलन जो है वो बिग फ्रूट होता है और मैंगो हमारा स्मॉल होता है, तो हमने यहाँ पे राइट का निशान लगा दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है tick right the big fish. Big का मतलब होता है बड़ा, यानी कि जो बिग फिश है उसके ऊपर हमें राइट का निशान लगाना है, तो यहाँ पे हमने इसको भी लगा दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा राइट द बिगेस्ट, यानी जो बिगेस्ट है, बिगेस्ट का मतलब क्या होता है, यहाँ पे तीन फ्लावर्स हमें दिए गए हैं, एक सबसे स्मॉल है, एक उससे बिग है और एक सबसे बिग है। तो जो बिगेस्ट है यानी जो सबसे बड़ा है उसके ऊपर हमें निशान लगाना है, तो यहाँ पे है। इस तरह की एक्टिविटी जो है वो बच्चों को काफ़ी इंटरेस्टिंग लगती है और वो मज़े मज़े में आसानी से कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे टिक दी स्मॉलेस्ट। पहले हमने जो कंसेप्ट लिया था वो लिया था बिगेस्ट का, अब हम बात करेंगे स्मॉलेस्ट की। तो यहाँ पे काइट बनाया है, एप्पल है और एक गिफ्ट है। तो यहाँ पे जो सबसे स्मॉलेस्ट है, तो सबसे स्मॉलेस्ट बनाई गई है काइट की पिक्चर, तो इसको हमने राइट का निशान लगा दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number five, tick right the child with long hair. यहाँ पे आपको बच्चों को राइटिंग के साथ साथ बच्चों को रीडिंग भी करवानी है ताकि उनकी जो रीडिंग कंसेप्ट है वो क्लियर हो। तो यहाँ पे हमने टू गर्ल की पिक्चर जो है वो ड्रॉ करने की कोशिश की है और क्वेश्चन क्या है, the child with long hair. Long माने लंबे, हेयर माने बाल, जिसके बाल लंबे हैं, लॉन्ग हेयर, उसके आगे हमें निशान लगाना है। तो यहाँ पे हमने लॉन्ग हेयर इस गर्ल के हैं, इसके शॉर्ट हेयर हैं, तो लॉन्ग हेयर वाली जो गर्ल है उसके आगे हमने राइट का निशान लगा दिया है। तो यहाँ पे हमारे small, big, biggest, smallest, long hair जो थे उनके ऊपर जो भी हमारे कंसेप्ट हमने यहाँ पे डिस्कस किया है, I hope वो क्लियर हो गए हों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे count backward and fill in the boxes, यानी कि यहाँ पे हमें बच्चों को बैकवर्ड काउंटिंग की प्रैक्टिस करवानी है। तो यहाँ पे हमें फर्स्ट नंबर पे दिया गया है सिक्सटीन। सो सिक्सटीन से अगर हम बैकवर्ड काउंटिंग चलेंगे तो हमारे यहाँ पे आएगा one five fifteen, one four fourteen, one three thirteen and one two twelve. Next है यहाँ पे इलेवन। सो इलेवन से पहले आता है ten, nine, eight, seven. Nineteen, nineteen से बैकवर्ड काउंटिंग हम चलेंगे तो बनेगा हमारा eighteen, seventeen, sixteen and one five fifteen. Twelve से पीछे चलते हैं तो बनेगा इलेवन, टेन, नाइन, एट। इसी प्रकार से जो हमारा नेक्स्ट है उसे भी हमें कंप्लीट करना है।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven, write the numerals for. Numerals का मतलब होता है नंबर, तो यहाँ पे हमें इनको रीड आउट करना है और इनके जो न्यूमरल्स हैं वो हमें यहाँ पे लिखने हैं। सो फर्स्ट नंबर पे हमें दिया गया है E L E V E N eleven. So eleven का न्यूमरल बनेगा one one eleven. T H I R T double E N thirteen, so thirteen का न्यूमरल क्या बनेगा one three thirteen. F I F T Y fifty, fifty का न्यूमरल बनेगा फाइव जीरो फिफ्टी। क्योंकि यहाँ पे जो है वो हमें नंबर नेम्स दिए गए हैं, यानी कि स्पेलिंग दी गई है, और यहाँ पे हमने उनके नंबर्स लिखे हैं, यानी कि न्यूमरल्स लिखे हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे S E V E N T Y seventy, तो सेवेंटी का लिखेंगे हम seven zero seventy. E I G H T Y eighty, N I N E nine, eighty nine. यहाँ पे बच्चों को जो है ना ये जो न्यूमरल्स दिए गए हैं इसमें टू डिजिट वाले नंबर्स की स्पेलिंग भी, यानी कि वन से लेकर के हंड्रेड तक बच्चों को स्पेलिंग्स आनी ज़रूरी है। क्लास फर्स्ट से रिलेटेड आप मेरे चैनल के ऊपर जाएंगे, वहाँ पे क्लास फर्स्ट यानी कि प्लेलिस्ट सेक्शन में जाकर के आपको क्लास फर्स्ट को सिलेक्ट करना है। वहाँ पे Hindi, English, math, EVS, GK, general knowledge की जो भी वीडियोस हैं वो भी वहाँ पे आपको मिलेंगी। इंग्लिश के शॉर्ट सेंटेंसेस भी आपको मिलेंगे, तो वहाँ जाके आप उसको चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है write smaller to greater than and equal to in the box. तो यहाँ पे हमें कुछ बॉक्सेस दिए गए हैं और उसके अंदर हमें नंबर्स लिख के दिए गए हैं। तो हमें क्या करना है, पहले इनको रीड आउट करना है। जो नंबर बड़ा है उसकी तरफ हमें उसका निशान लगाना है, अगर इक्वल है तो इक्वल टू का निशान लगाना है। यहाँ पे दिया गया है फोर्टीन, सो फोर्टीन का नंबर है यहाँ पे और यहाँ है फिफ्टीन, तो यहाँ पे कौन सा नंबर बड़ा है, फिफ्टीन है, तो हम यहाँ पे हम इसका निशान यहाँ लगाएंगे। नेक्स्ट है यहाँ पे एटीन और इलेवन, यानी जो बिगेस्ट नंबर है वो है एटीन, तो हमारा जो साइन आएगा वो इस तरफ आएगा। ट्वेल्व ट्वेल्व, बोथ नंबर जो है वो इक्वल है, यानी कि बिल्कुल सेम है, सिमिलर है नंबर, तो उसके लिए हमें निशान लगाना है इक्वल टू का। नेक्स्ट क्वेश्चन है इलेवन और सेवनटीन, तो सेवनटीन जो है वो बड़ा नंबर है, तो हमारा साइन आएगा इस तरफ। नेक्स्ट नंबर दिया गया है eighty two twenty eight, so eighty two हमारा ग्रेटर नंबर है, तो यहाँ पे हम इसका साइन लगाएंगे हंड्रेड हंड्रेड, यानी दोनों ही नंबर हमारे यहाँ पे इक्वल है, तो हमें साइन लगाना है यहाँ पे इक्वल टू का। तो इसी तरीके से हमने और भी क्वेश्चंस को आपने लेना है और उसकी प्रैक्टिस बच्चों को करवानी है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, जिसके अंदर हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें लिखने हैं असेंडिंग ऑर्डर। क्वेश्चन है हमारा write the numbers in ascending order. Ascending order का मतलब होता है नीचे से ऊपर की तरफ जाना। सो, यहाँ पे हम अगर हम नंबर्स की बात करेंगे तो हम कहेंगे स्मॉलेस्ट टू बिगर नंबर, यानी सबसे पहले सबसे स्मॉल नंबर आएगा, फिर उससे बिग नंबर आएगा, फिर उससे बिग नंबर आएगा, फिर उससे बिग नंबर आएगा। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं फर्स्ट नंबर हमें दिए गए हैं Two three twenty three, one six sixteen, thirty seven and four. तो स्मॉलेस्ट नंबर हमारा है वन डिजिट वाला, तो सबसे पहले हम लिखेंगे यहाँ पे फोर। अब उसके बाद है twenty three, sixteen and thirty seven. तो सबसे स्मॉलेस्ट नंबर हो गया अभी यहाँ पे वन सिक्स सिक्सटीन। इसके बाद में हम लिख देंगे वन सिक्स सिक्सटीन, then आ गया ट्वेंटी थ्री एंड उसके बाद आएगा थर्टी सेवन। नेक्स्ट नंबर पे हमें दिया गया है twelve, fourteen, eighty eight and eleven. तो यहाँ पे हमारा सबसे स्मॉलेस्ट नंबर है इलेवन, देन आएगा ट्वेल्व, देन आएगा फोर्टीन एंड लास्ट में आएगा हमारा एटी एट। थर्ड नंबर पे दिया गया है eight, twenty eight, one and twenty. तो सबसे स्मॉलेस्ट नंबर है वन, देन आएगा एट, देन आएगा ट्वेंटी एंड देन आएगा ट्वेंटी एट। इसके बाद जो नंबर हमें दिया गया है वो है seventy two, sixty two, three and two. तो पहले हम लिखेंगे टू, देन आएगा थ्री, फिर आएगा sixty two and seventy two. Eighty six, five, fifteen, twenty five. तो पहले हम लिखेंगे यहाँ पे सबसे smallest number which is five, then आएगा फिफ्टीन, देन आएगा ट्वेंटी फाइव एंड देन आएगा एटी सिक्स। तो यहाँ पे जो भी हमारे नंबर्स थे वो असेंडिंग ऑर्डर में हमने लिख लिए हैं। इसी का एक और कंसेप्ट आता है डिसेंडिंग ऑर्डर का, जिसमें हमें क्या करना होता है, सबसे बिगेस्ट नंबर को पहले छांट करके नंबर वन पे लिखना होता है, फिर उससे छोटे नंबर को, फिर उससे छोटे नंबर को, फिर उससे छोटे नंबर को। यानी कि पहले असेंडिंग ऑर्डर में स्मॉलेस्ट टू बिगेस्ट नंबर आएंगे और डिसेंडिंग ऑर्डर में बिगेस्ट टू स्मॉलेस्ट नंबर आएंगे। सो, आज हम लोगों ने डिस्कस किया है class first math worksheet. So I hope ये वर्कशीट आप लोगों के लिए थोड़ी हेल्पफुल रही होगी। अगर वीडियो हेल्पफुल लगी है और आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, KIDSLEARNINGFUN को, एंड वीडियो को लाइक कीजिएगा। साथ ही साथ आप nursery, LKG, UKG, class first, second, third से रिलेटेड सभी वर्कशीट जो है वो मेरे चैनल पे देख सकते हैं। Thank you.